मारे साथ बुकारों के वरिष्ट आर्योदिक चीहिस्तक डॉक्टर राजिस पाटक है आए उनसे जाते हैं आ निद्रा से होने वाली समस्याओ के घरली उपचार से जुड़ी कुछ खास जानकारी लोग आसे लट्या करते हैं राती जागरंग करते हैं और दीन में सोते हैं तो जो परकृति की विरूद हब जाएंगे तो अनित्रा की प्रोल्म महां से उत्पन होती है से बढ़िया घरली उपाय है लोट तीसी का यूज करें तीसी को एक टेक्ट समस्वा साम गरम पानी से लें तो इससे नीद्र की समस्याओ पूरी हो जाती है बच्चों में बादाम अगर दिया जाए चार से पांच रात में उस लोग भिंगो दीजिए सुबच छिल्टा हो लोग मचली का भी सेवंग करते हैं उससे भी लोग का नीद्पूरा होती है इसना सबसे अच्छा उपाय दही है और दोपहर में दही का छास मुना कर लिया जाए तो नीद्र की समस्याओ दूर होती है घरली उपाय में आप शहर्द यूज कर सकते हैं एक्टेट समस्वा सा लेने से मानसी तरना दूर होता है नेंद अच्छी आएगी राते सोते समय गुंगुना दूद पी लें उससे नेंद अच्छी आती है पुराने जमाने में लोग तीसी और कोड़ा कभीज कर सेवंग करते थे कोड़ा कभीज को भी पास पास दाना सुबर सम लिया जाए और आप दवा की रूप में लेना चाहते हैं तो सरुगंधा असुगंधा यह सब मार्टेट में इजली मिल जाती है किसी राज़न दुकान में जाएंगे मिल जाएगी जेडी बुटी दुकान में जाएंगे मिल जाएगी उसमें क्या है दोनों को बरावर मातरा में मिला ल से दूद्ध से नींद की केमी दूर हो जाती है बच्चों में ब्रामी और सेंट फुस्पी का बहुत ही अच्छा योग है अगर ब्रामी सेंट फुस्पी बच्चों में दिया है तो नींद की केमी को दूर किया जाता है और अगर मान लीजे कोई बीमारी से लोग गरसित हैं म में हमरे आयर्वेध मी सबसे कर्मा में शीरोध्यारा का बहुत ही अच्छा रॉल्ल है इसमें मान्सीट से जोड़े हुए बहुत सारे तेल हमारे आपई जाते हैं जैसे ब्रामिरा का ensure सरपी डालने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिता है और सबसे बढ़िया उपाय है आपका योग और आप डेली से साइज करते हैं तो उसमें क्या है कि आप जितना और सिजन लेंगे उतना आपका ब्रें तेवाट सिजन पहुंचेगा वह सबसे अच्छा निंद क्या प्रोलों को ठीक करता है इसलिए करें धन्यवाद